आज हम लोग चर्चा करेंगे हिंदी के प्रसिद्ध नाटककार श्री जगदीश चंद्र माथुर और उनका सुप्रसिद्ध एकांकी रीढ़ की हड्डी। श्री जगदीश चंद्र माथुर का जन्म 16 जुलाई सन 1917 को खुर्जा, जिला बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश में हुआ। प्रारंभिक शिक्षा खुर्जा में हुई। उच्च शिक्षा ओइंग क्रिश्चियन कॉलेज इलाहाबाद और प्रयाग विश्वविद्यालय में। सन उन्नीस में प्रयाग विश्वविद्यालय से अंग्रेजी में माथुर जी ने एमए किया और 1941 में इंडियन सिविल सर्विसेज में आपका चयन हो गया। छः वर्ष तक बिहार शासन के शिक्षा सचिव रहे। 1955 से बासठ तक आकाशवाणी भारत सरकार के महानिदेशक के पद पर आप बने रहे। आपने उस पद को बड़ी निष्ठा, लगन और ईमानदारी के साथ निभाया। सन उन्नीस से उन्नीस तक उत्तर बिहार, जिसे तिरहुत कहा जाता है, में कमिश्नर के पद पर आपने कार्य किया। और इसके बाद आप हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में, विजिटिंग फेलो के रूप में नियुक्त होकर विदेश चले गए। वहाँ से लौटने के बाद 19 दिसंबर 1971 ईस्वी को भारत सरकार के हिंदी सलाहकार के रूप में कार्य किया। इन सरकारी नौकरियों में रहते हुए भी भारतीय इतिहास और संस्कृति को वर्तमान संदर्भ में व्याख्यायित करने का कार्य चलता रहा। आपने बड़ी सूझबूझ और लगन के साथ भारतीय इतिहास और संस्कृति को वर्तमान संदर्भ में नए ढंग से आपने उसे व्याख्यायित किया। हिंदी संसार को विपुल नाट्य साहित्य प्रदान कर 14 मई सन 1978 को आप पंचतत्व में विलीन हो गए।
आपके <clears throat> लेखन का शुभारंभ विद्यार्थी जीवन से ही हो गया था। जब आप विद्यालयीन शिक्षा में थे, तब से ही आपका लिखना और रंगमंचों पर <clears throat> नाटक, नाटकों के पात्र के रूप में अपनी प्रस्तुति देना, अभिनय करना आपने प्रारंभ कर दिया था। आपको नाट्य परंपरा के सक्रिय सूत्रधार के रूप में जाना जाता है। आपकी अनेक नाट्य कृतियाँ हैं। आपने नाटक, उपन्यास, रेखाचित्र और अन्य जो नाट्य से जुड़े हुए सिद्धांत हैं, उस पर आपने ग्रंथ भी दिए हैं। नाटकों में भोर का तारा, कोणार्क, ओ मेरे सपने, शारदिया, जिन्होंने जीना जाना, पहला राजा, ये आपकी प्रशंसनीय नाट्य कृतियाँ हैं, नाटक संकलन है। उपन्यास उपन्यास के क्षेत्र में भी आपने कीर्तिमान स्थापित किया है, जैसे यादों का पहाड़, आधा पुल, मुट्ठी भर कांकर, कभी न छोड़ें खेत। रेखा चित्र रेखा चित्र में दस तस्वीरें नाम से आपके रेखा चित्रों का संकलन जो है वह प्रकाशित हुआ है। और अन्य ग्रंथों में जैसे बहुजन संप्रेषण के माध्यम, और दूसरा है परंपराशील नाट्य। इस तरह से आपको, आपकी सेवाओं को देखते हुए अनेक अलंकरण आपको प्राप्त हुए हैं बिहार सरकार से, हिंदी संस्थान से और उत्तर प्रदेश संस्थान से आपको अनेक अलंकरण मिले हैं, प्राप्त हुए हैं। आपके पाठ्यक्रम में संकलित रीढ़ की हड्डी एकांकी को समझने के पूर्व जान लेना आवश्यक है कि एकांकी नाटक है क्या, इसकी क्या विशेषताएँ हैं, इसकी अवधारणा क्या है। तो बच्चों, एकांकी जो है गद्य की अन्य विधाओं के समान हिंदी साहित्य में एकांकी नाटक के प्रणयन का जो शुभारंभ है वो भारतेंदु युग से हुआ। साहित्य की तमाम विधाएँ, एकांकी नाटक एक अंक वाला नाटक होता है और नाटक जो होता है उसमें अनेक अंक होते हैं।
इसमें केवल एक ही अंक में संपूर्ण नाटक समाप्त हो जाता है, परंतु नाटक के एक अंक को एकांकी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि वो नाटक जो है वह महाकाव्य की तरह पूरे जीवन का विस्तार के साथ उसमें वर्णन रहता है, उसमें नाट्य प्रस्तुति होती है, लेकिन एकांकी में किसी एक घटना विशेष का चित्रांकन किया जाता है। एकांकी नाटक गद्य काव्य की एक स्वतंत्र विधा है। इसमें एक ही घटना होती है और वह घटना नाटकीय कौशल से कौतूहल का संयमन करती हुई चरम सीमा पर पहुंचती है। सुप्रसिद्ध नाटककार सेठ गोविंद दास का मत है कि एक ही विचार पर एकांकी नाटक की रचना हो सकती है। विचार के विकास के लिए संघर्ष अनिवार्य है। उस संघर्ष के पूरे नाटक में कई पहलू दिखाए जा सकते हैं, किंतु एकांकी में एक ही पहलू होता है। वास्तव में एकांकी की आत्मा उसकी संक्षिप्तता होती है। जितना छोटा एकांकी होगा, और एक और सबसे बड़ी बात है इसमें कि नाटक में जैसे अंक होते हैं, फिर अंकों में अनेक दृश्य होते हैं, इसी प्रकार से एकांकी में भी एक घटना एक अंक, लेकिन उसमें दृश्य अलग-अलग हो सकते हैं। एकांकी मूलतः मानव जीवन के मर्म का उद्घाटन करने वाली विधा है। मनोरंजन मात्र जो है एकांकी का गुण नहीं है कि वो केवल आप एकांकी के माध्यम से मनोरंजन करें, उसे हम फिर प्रहसन कहने लगेंगे, वह एकांकी नहीं रह जाता। तो मनो मनोरंजन मात्र एकांकी का उद्देश्य नहीं होता। एकांकी एक ऐसी संक्षिप्त नाट्य रचना है जिसमें गिने चुने पात्रों के माध्यम से, जिसमें गिने चुने पात्रों के माध्यम से कोई विशिष्ट जीवन का जो सत्य है वह तीव्रता के साथ अभिव्यक्त होता है। नाटक की तरह उसमें व्यापक मानव जीवन नहीं, अपितु मनुष्य के जीवन अथवा चरित्र का कोई एक ही प्रसंग अथवा पहलू चित्रित किया जाता है। अब एकांकी नाटक के तत्व क्या क्या हैं? भारतीय आचार्यों ने नाटक के तीन तत्वों को स्वीकारा है। पहला है कथावस्तु, दूसरा है नायक या पात्र और तीसरा है रस। यूरोपीय विद्वानों ने नाटक के छह तत्वों को स्वीकार किया है। पहला है कथावस्तु, दूसरा है पात्र, तीसरा है कथोपकथन और चौथा है देश काल वातावरण और पांचवा है शैली और छठवां है उद्देश्य। कथा वस्तु तत्व तो दोनों ने समान रूप से माना है, इसे स्वीकार किया है। नायक के अंतर्गत पात्र एवं संवाद वाले तत्व आ जाते हैं। देश काल संकलन त्रय शैली व उद्देश्य रस के अवयव हैं। एकांकी में नाटकीयता, कथानक में कौतूहल, जिज्ञासा का होना परमावश्यक है। एकांकी में अगर नाटकीयता नहीं है, अभिनयता नहीं है, अगर वो अभिनय नहीं किया जा सकता तो उसे हम एकांकी नाटक नहीं कहेंगे। और कौतू, जो कथानक है वो कौतूहल से भरा होना चाहिए। एक जिज्ञासा हो कि इसके बाद अब क्या होने वाला है, इसके बाद क्या होने वाला है। यथार्थवाद की रक्षा के लिए सहज स्वाभाविक चित्रण हो। यथार्थवाद की रक्षा के लिए सहज स्वाभाविक चित्रण परमावश्यक है। साथ ही आदर्श की ओर संकेत भी हो, क्योंकि यही जो यथार्थवाद है, जो आदर्श है, यही हमें अपने उद्देश्य पर ले जाता है। एकांकी स्वाभाविकता और जीवन निकटता बनाए रखने के लिए कला पक्ष में संकलन त्रय माने स्थान, समय और कार्य का पालन पूरी कड़ाई के साथ होना चाहिए। अब एकांकी का जो विकास है, वास्तव में गद्य की तमाम विधाएँ भारतेंदु युग से ही प्रारंभ होती हैं। तो एकांकी के विकास में पहला जो है यह है भारतेंदु युग। ये सन 1870 से 1905 तक। इसमें प्रमुख जो एकांकीकार हैं, एक तो स्वयं भारतेंदु हरिश्चंद्र, राधाचरण गोस्वामी, किशोरीलाल, बद्री नारायण चौधरी और प्रताप नारायण मिश्र आदि। द्विवेदी युग आता है। अब द्विवेदी युग में, द्विवेदी युग जो है 1905 से 1924 तक चलता है। द्विवेदी युग से अभिप्राय आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी से है। इसमें रूप नारायण पांडे, सुदर्शन पांडे, बेचन शर्मा उग्र आदि रचनाकारों ने अनेक एकांकियों की रचना की है। इसके बाद आता है प्रसाद युग। प्रसाद युग का जो समय है यह 1925 से उन्नीस सौ अड़सठ तक।
चलता है। इसमें स्वयं जयशंकर प्रसाद, जैसे इनका बहुत प्रसिद्ध है एक घूंट एकांकी, और गोविंद वल्लभ पंत, डॉक्टर राम कुमार वर्मा आदि ने एकांकी पर कलम चलाकर हिंदी साहित्य के भंडार को भरने का प्रणम्य प्रयास किया है। अब आता है वर्तमान काल। ये उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद जितने लेखकों ने एकांकी की रचना की है, वे सब वर्तमान काल के अंतर्गत आते हैं। जैसे गिरजा कुमार माथुर, उदय शंकर भट्ट, सेठ गोविंद दास, जगदीश चंद्र माथुर, विष्णु प्रभाकर, उपेंद्र नाथ अश्क, लक्ष्मी नारायण मिश्र, हरिकृष्ण प्रेमी आदि रचनाकारों ने एकांकी पर कलम चलाई है और बहुत ही सफल एकांकी की सृष्टि की है। और रीढ़ की हड्डी जो एकांकी है वो तत्वों की दृष्टि से बहुत सफल एकांकी नाटक है। रीढ़ की हड्डी एकांकी जो है तत्वों की दृष्टि से बहुत सफल नाटक है, जो एक लड़की के विवाह की सामाजिक समस्या पर आधारित है। अब आइए इसमें हम पात्रों को देख लें। इसमें मुख्यतः छह पात्र हैं। एक तो उमा लड़की, जो इस एकांकी नाटक की नायिका है। रामस्वरूप ये लड़की के पिता है और प्रेमा ये लड़की की माता है। रतन रामस्वरूप का नौकर है और पांचवा पात्र आता है शंकर, जो लड़का है, और गोपाल प्रसाद ये लड़के के पिता है। एकांकी को हम अगर संक्षेप में देखें तो रीढ़ की हड्डी की नायिका उमा है। उमा विवाह के योग्य हो गई है, वह स्नातक है, पढ़ी लिखी है। उसके विवाह का प्रस्ताव लेकर शंकर के पिता गोपाल प्रसाद जी जो हैं उमा के घर आते हैं। उमा के पिता रामस्वरूप और उनकी माता प्रेमा सब मिलकर वर यानी शंकर उसके पिता गोपाल प्रसाद का शानदार आतिथ्य सत्कार करते हैं। बहुत ही सम्मान के साथ उनका, उनकी खातिरदारी होती है और बात चलते चलते वास्तव में जो राम स्वरूप जी हैं लड़की के पिता, इन्होंने बच्ची को ज़्यादा पढ़ा दिया था। तो जा उस समय बीए पास करना मतलब उसी स्तर का बच्चा होना चाहिए, वर भी होना चाहिए। लेकिन अच्छा लड़का न मिलने से वो थोड़ा परेशान थे। परिणाम स्वरूप उनको गोपाल प्रसाद जी का लड़का दिखाई दिया शंकर, तो इन्होंने विवाह करने की सोच ली। इन्होंने विवाह करने के लिए सोचा और जब ये लोग उनके घर पहुँचे तो राम स्वरूप जी और प्रेमा जी ने बहुत सम्मान के साथ उनको बैठाया, उनकी खातिरदारी की। चूँकि ये जो बीए पास लड़की और उसका विवाह उसके माता-पिता के लिए बहुत बड़ी समस्या होती है। आज ऐसी स्थिति नहीं रह गई है। योग्य वर अधिक दहेज मांगता है। मैं उस समय की बात कर रहा हूँ। आखिर वह बाबू गोपाल प्रसाद के लड़के शंकर के साथ उमा का विवाह तय करते हैं। गोपाल प्रसाद जी वकील हैं। उनका लड़का जो शंकर है वो चरित्रहीन है, संस्कारहीन है। वह कई बार फेल हो चुका है। पिता पुत्र की शादी के नाम पर सौदेबाजी करना चाहते हैं। उमा के पिता रिश्ता को निश्चित करने के विचार से अपनी बीए पास लड़की को मैट्रिक पास बताते हैं। वहाँ झूठ बोलते हैं। अगर बीए पास बताएंगे तो ये और हमसे दहेज मांगेंगे और सौदेबाजी करेंगे, और अगर लड़का बीए नहीं है तो ये कह देंगे कि हमारा लड़का जो है इतना पढ़ा लिखा नहीं है, हम ये शादी नहीं करेंगे। तो उमा के जो पिता हैं वे बताते हैं कि हमारी लड़की मात्र मैट्रिक पास है। इधर उधर की बातें होने के बाद लड़के के पिता गोपाल प्रसाद लड़की के पिता राम स्वरूप से कहते हैं, अब बिजनेस की बात हो जाए। अब ये जो बिजनेस है तो राम स्वरूप जी इस बिजनेस शब्द से चौंक उठते हैं, क्योंकि वह विवाह को बिजनेस नहीं मानते और दो आत्माओं का मिलन मानते हैं। अब विवाह एक संस्कार है, व्यापार नहीं। इधर नाश्ता खत्म होने के बाद उमा जो है पान की तस्तरी हाथ में लिए आती है। ये परंपरा बहुत पहले से चली आ रही है कि जब कन्या को देखने के लिए लोग आते हैं तो लड़कियां या तो चाय की प्लेट लेके आती हैं, ट्रे लेके आती हैं, या तो पान लेके आती हैं। तो उमा भी पान की तस्तरी हाथ में लेकर के और आ जाती है। उसकी नाक पर लगा हुआ चश्मा देखकर पिता पुत्र दोनों चौंक उठते हैं, क्योंकि उमा के नाक पर चश्मा लगा हुआ था।
कम दिखाई देता था तो उसने चश्मा पहन लिया था। ये बहुत एक एक कॉमन या साधारण बात है, बहुत बड़ी बात नहीं है। गोपाल प्रसाद कहते हैं, इसे कुछ गाना बजाना आता है। उमा सितार उठा करके और मीरा का भजन गाती है, मेरे तो गिरधर गोपाल और दूसरों न कोई। वो गाना शुरू करती है, परंतु शंकर को पहचान कर रुक जाती है। उमा जो है भजन गाते गाते शंकर को पहचान लेती है। उमा शंकर की चरित्रहीनता से पूर्ण परिचित है। शंकर के पिता उमा से और भी प्रश्न पूछते हैं, तुम पेंटिंग वेंटिंग कुछ जानती हो? सीना पिरोना, ये जो सिलाई बुनाई है तुम्हें आती है? इस तरह के प्रश्न जो हैं शंकर के पिता जो हैं करते हैं। क्या तुमने कुछ इनाम विनाम भी जीते हैं? इस तरह उसकी परीक्षा लेते हैं। परीक्षा का ढंग ऐसा था कि जैसे कोई भेड़ बकरियाँ खरीद रहा हो और उसके पहले जांच पड़ताल मोल भाव करता है। जैसे कुर्सी मेज जब हम लेने जाते हैं, यह किस लकड़ी की मेज है, किस लकड़ी की कुर्सी है, सारी चीज़ें उसको खूब जांच पड़ताल लेते हैं। इससे उमा के आत्मसम्मान को चोट लगती है। उमा भेड़ बकरियों की तरह बेजुबान नहीं है। उमा भेड़ बकरियों की तरह बेजुबान नहीं है, वह पढ़ी लिखी है। उसने अपना स्वतंत्र व्यक्तित्व बना लिया है। वह शंकर के पिता को ऐसा उत्तर देती है कि वर पक्ष खिसियाकर रह जाता है। शंकर की चरित्रहीनता का उदाहरण देती हुई कहती है, अपने लड़के से पूछिए, अपने लड़के से पूछिए कि अभी पिछली फरवरी में ये लड़कियों के हॉस्टल के इर्द गिर्द क्यों घूम रहे थे और वहां से क्यों भगाए गए? गोपाल प्रसाद पूछते हैं, क्या तुम कॉलेज में पढ़ी हो? उमा बहुत स्वाभिमान के साथ उत्तर देती है, जी हाँ, मैं कॉलेज में पढ़ी हूँ, मैंने बीए पास किया है, कोई पाप नहीं किया, आपके पुत्र की तरह ताक झांक कर कायरता नहीं दिखाई। मुझे अपनी इज्जत और अपनी मान मर्यादा का ख्याल है, लेकिन अपने साहबजादे से पूछिए ये किस तरह नौकरानी के पैर पकड़कर अपना मुंह छिपाकर लड़कियों के हॉस्टल से भागे थे। जब शंकर के पिता इतना सुनते हैं तो कहते हैं, भाई अब हम लोग जाना चाहेंगे, आपने मुझे मेरी बेइज्जती कराने के लिए यहाँ बुलाया था। तब उमा कहती है, जाइए जाइए, लेकिन घर जाकर जरा यह तो पता लगाइए कि आपके लाडले बेटे की रीढ़ की हड्डी है भी या नहीं है। गुस्से से गोपाल प्रसाद अपने बेटे को लेकर चले जाते हैं। उमा पहले हंसती है, फिर रोने लगती है। हंसती है उनकी स्थिति देखकर और रोती है अपने पिता और माँ की स्थिति को देखकर कि इतना पढ़ाने लिखाने के बाद भी हमारे माता-पिता कितने निरीह हो गए हैं। इस प्रकार उमा आज की पढ़ी लिखी लड़कियों का प्रतिनिधित्व करती है, जो विवाह के नाम पर व्यवसाय करते हैं। वर का कोई व्यक्तित्व नहीं, वर का कोई व्यक्तित्व नहीं बन पाया है, वह रीढ़हीन है। शंकर उच्छृंखल है और असंयमी युवक है। ये उसके चरित्र की खूबियां हैं, चरित्र की विशेषताएं हैं कि शंकर किस तरह का है। और शील, सदाचार, संयम, उसकी त्रुटियों को शील, सदाचार और संयम ही जीवन की रीढ़ है, जो शंकर के पास नहीं है। उमा उसकी त्रुटियों को उद्घाटित कर उस परिस्थिति से समझौता नहीं कर पाती, वह एक तरह का विद्रोह करती है। इस विद्रोह का चित्रण करना ही लेखक का प्रतिपाद्य है, लेखक का उद्देश्य है। ये है एकांकी का सारांश। अब प्रश्न ये उठता है कि पुराने जमाने की लड़कियों और उमा के बीच क्या अंतर है। कुछ दशक पूर्व की लड़कियों से उमा अनेक बातों में भिन्न है। यह भिन्नता क्या-क्या है? जैसे उमा शिक्षित है, जबकि पहले लड़कियां अधिक पढ़ी लिखी नहीं होती थीं। उमा साहसी है, वह विवाह संबंध के लिए लड़के के पिता द्वारा ली जाने वाली परीक्षा का विरोध करती है, जबकि पहले लड़कियां इस प्रकार के अनुचित व्यवहार को चुपचाप सहन कर लेती थीं। उसका अपना कोई स्वतंत्र व्यक्तित्व नहीं होता था, लेकिन उमा ने अपने को आत्मनिर्भर बना लिया है।
वह पढ़ी लिखी है, समझदार है। उमा शंकर जैसे चरित्रहीन युवक से शादी करने से इनकार कर विद्रोह कर देती है, जबकि पहले लड़कियाँ शादी के मामले में चुप रहती थी। उमा पढ़ी लिखी भर ही नहीं, संगीत में ही पारंगत नहीं है, कढ़ाई बुनाई में ही पारंगत नहीं है, बल्कि उमा गृह कार्य में दक्ष है एवं कुशल कलाकार और गायिका भी के जो गुण होते हैं उसमें सब है। पुराने ज़माने में ये चीज़ें बहुत कम देखने को मिलती थीं, क्योंकि पहले बच्चियों को लोग गायन वादन की ओर, नर्तन की ओर नहीं ले जाते थे, केवल घर का कार्य कराते थे। अब सवाल ये उठता है, जैसा अभी हमने आपसे चर्चा किया कि शंकर का चरित्र आपको कैसा लगा। शंकर का कोई व्यक्तित्व नहीं बन पाया है, वह रीढ़हीन है। शंकर उच्छृंखल और असंयमी युवक है। शील, सदाचार और संयम ही जीवन की रीढ़ है जो शंकर के पास नहीं है। उमा उसकी त्रुटियों को उद्घाटित कर परिस्थितियों से समझौता नहीं कर पाती। वह एक तरफ से विद्रोह करती है और इस विद्रोह का चित्रण ही इस एकांकी का उद्देश्य है। अब अगला प्रश्न ये बनता है, लड़के वालों के लौटने के बाद उमा की जो हँसी है वह सिसकियों में क्यों तब्दील हो गई? उमा ने अपनी बातों को कहकर मन में खुशी जाहिर किया और उनकी स्थिति देख करके वह प्रसन्न हुई, हर्ष का अनुभव किया। लेकिन गोपाल और उनके बेटे शंकर के घर से चले जाने के बाद उमा की जो हँसी है वह सिसकियों में बदल गई, क्योंकि उसे ऐसे रिश्तेदारों से जो दहेज लोभी और समाज में ऐसा पशुवत व्यवहार करने वाले होते हैं, उन्हें कैसे बर्दाश्त किया जाए। यह बात मन में सोचकर उमा जो है सिसकियां लेने लगी, रोने लगी। अगला प्रश्न बनता है, गोपाल प्रसाद द्वारा राम स्वरूप से यह कहा जाना, अच्छा तो साहब फिर बिजनेस की बात की जाए, बिजनेस की बात हो जाए, किस बिजनेस की ओर इशारा किया है? अच्छा तो साहब फिर बिजनेस की बातचीत हो जाए, ऐसा गोपाल प्रसाद ने राम स्वरूप से इसलिए कहा कि शादी हेतु लेन देन की वो बात करना चाहते थे, दहेज की बात करना चाहते थे, दहेज प्रथा की ओर उनका इशारा था। वह कहना चाहता था कि उमा के रिश्ते के लिए उनको रिश्ता तभी मंजूर होगा जब राम स्वरूप उन्हें नकदी दें, कुछ रुपया पैसा दें, दहेज दें। यहाँ बिजनेस शब्द का अर्थ सौदेबाजी से है। यहाँ ऐसा लगता है कि उमा का रिश्ता नहीं बल्कि किसी वस्तु की सौदेबाजी की जा रही है। एक प्रश्न और, अब आइए एक प्रश्न के माध्यम से और हम अपनी अवधारणा को स्पष्ट करें। अब मुझे कह लेने दो बाबूजी, ये जो महाशय खरीदार बनकर आए हैं उनसे जरा पूछिए कि क्या लड़कियों के दिल नहीं होते? क्या उनको चोट नहीं लगती है? क्या वे बेबस भेड़ बकरियां हैं जिन्हें कसाई अच्छी तरह देखभाल कर? इस वक्तव्य में उमा ने किस प्रवृत्ति पर चोट की है? वक्तव्य के अंत में अधूरे छोड़े गए वाक्य को पूरा करें। तो उमा ने खरीद फरोख्त करने पर व्यंग्य किया है। उसका कहना है, पिताजी मुझे इन लोगों को कह लेने दीजिए क्योंकि ये भेड़ बकरियों जैसा व्यवहार कर रहे हैं। क्या हम लड़कियों के दिल नहीं होता? क्या हमें चोट नहीं लगती? जिन भेड़ बकरियों को कसाई अच्छी तरह देखभाल कर खरीदते हैं, क्या हम भी वैसा ही हैं जो हमारा सौदा किया जा रहा है? तो इस तरह से आप रीढ़ की हड्डी की अवधारणा से परिचित हो गए। और एकांकी क्या है, एकांकी की महत्ता क्या है, एकांकी के तत्व क्या हैं और रीढ़ की हड्डी जो एकांकी है उन तत्वों के आधार पर सफल है। जगदीश चंद्र माथुर ने रीढ़ की हड्डी के माध्यम से समाज में स्त्रियों के प्रति व्याप्त रूढ़िवादी जो मानसिकता है उस पर प्रहार करते हुए स्त्रियों में शिक्षा से उत्पन्न आत्मविश्वास, साहस और स्वयं निर्णय लेने की क्षमता को व्यक्त किया है। यही रीढ़ की हड्डी एकांकी का प्रतिपाद्य है, यही उद्देश्य है, यही संदेश है।